जय हिंद फ्रेंड्स, तो चलो शुरू करते हैं आज का एग्जाम रिलेटेड न्यूज़ एनालिसिस, जिसमें हम कवर करेंगे indian Express के वो इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, तो पहला आर्टिकल है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि डिफ़िकल्ट है ये एक्सेप्ट करना कि वोटर के पास ही राइट नहीं है to know the source of funding. किसकी फंडिंग? पॉलिटिकल पार्टीज की फंडिंग। तो ये जो है सुप्रीम कोर्ट ने फ्लैग किया है कि सीरियस डिफिशियंसीज हैं इन जो एग्जिस्टिंग स्कीम आई थी, कब 2018 में आई थी इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम, इसमें। और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भी ये ऑर्डर दिया है कि दो वीक के अंदर सारा डिटेल सबमिट करो जितनी भी कंट्रीब्यूशन आई है via new poll bonds. Okay, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने और अभी होल्ड करके रखा है, अपना जो डिसीजन है उसको रिजर्व किया है, जजमेंट जो है अभी नहीं आया है जो जिसने चैलेंज किया है validity of the electoral bond scheme. लेकिन जो भी अभी तक समझ में आ रहा है कि ये जो है सुप्रीम कोर्ट को भी पसंद नहीं आ रहा है कि वोटर के पास कोई राइट नहीं है जानने का कि जो सोर्स ऑफ फंडिंग है पार्टीज की वो कहाँ से है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को कहा है। तो जो हमारे सीजीआई हैं उन्होंने क्या कहा कि इट इज़ जो है नॉट लाइक दैट, जो कुछ पॉइंट्स हैं कि वो हम रेज कर रहे हैं, जैसे कि पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि the need to reduce the cash element in the electoral process, कि भाई जो इससे क्या होगा, ब्लैक मनी जो है वो जो आती है इलेक्टोरल प्रोसेस में ब्लैक को व्हाइट करने का फंडा वो बंद होगा। दूसरा, the need to encourage use of authorised banking channels for that purpose. And third की incentivizing, incentivizing the use of banking channels, they should result in greater confidentiality. And there is a fourth, चौथा वाला क्या है कि द नीड फॉर ट्रांसपेरेंसी की भी जरूरत है। एंड फिफ्थ जो है कंसिडरेशन की this should be not become a legitimation of quid pro quo. Quid pro quo होता है जैसे कि एक हाथ दो एक हाथ लो, कि फेवर फॉर फेवर, मतलब मैं तुम्हें फेवर करूंगा, मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा। आप लोग अच्छे से परिचित हो गए इस चीज से कि आप कभी भी जाते हो, जैसे कोई भी बोलते हैं सरकारी काम कराना है तो कि भाई मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा, तुम थोड़ा सा ये देख लेना, मेरा संभाल लेना, मेरा ये कर दो, तो फेवर के बदले फेवर, वही होता है क्विड प्रो क्यो। ओके, तो आई थिंक आपको समझ में आ गया हो। तो बस वही सारी बातें हैं, जैसे और भी जस्टिस इसमें इंक्लूडेड है। आपको पता है फाइव जजेस की बेंच होती है, आपको पता होगा ये मिनिमम है, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पे बात करनी है तो फाइव जज की बेंच होनी चाहिए इंक्लूडिंग सीजीआई। तो सीजीआई के साथ साथ इसमें हमारे डीवाई चंद्रचूड़ जी के अलावा Sanjiv Khanna ji, B R Gavai, J B Pardiwala and Manoj Mishra, ये सारे लोगों का ये कलेक्टिव डिसीजन है। ओके, तो उनमें से जस्टिस मेहता ने क्या कहा, amending is a legislative function, कि वो एक लेजिस्लेटिव फंक्शन है, मैं उस पर स्टेटमेंट नहीं दे सकता। हाँ, लेकिन आप लोग नया बना सकते हो, कुछ नया चीजें उसमें, ये जो हमने पॉइंट्स रेज किए ये पांचों, इसको लेके आप लोग एक नई बॉन्ड, एक नई स्कीम, एक कुछ भी जो है नया बना के एक फ्रेम कर सकते हो जिसमें जो है क्लियरिटी ज़्यादा आओ।
आए। जैसे सीजीआई ने asked if the government would bring an amendment in the Companies Act to clarify that, क्योंकि भाई देखो क्या होता है कि कोई भी कंपनी जैसे एक रुपए प्रॉफिट कर रही है तो सीजीआई ने क्या पूछा, एग्जाम्पल दिया कि why would such a company donate through electoral bond, जब इतना कम उसको क्या जरूरत है इलेक्ट्रो की, वो रीजन क्या है कि कंपनी जो है वो बिजनेस करने आई है, राइट, वो अपना प्रॉफिट कमाने आई है, not to donate to the political parties. And if your purpose is not to donate to political party, you must donate only a smaller portion of your, your net uh, net profit. तो इसी तरह से उन लोगों ने कई इश्यूज रेज किए हैं। स्टिल जो है ये वर्डिक्ट अभी तक फाइनल वर्डिक्ट नहीं आया है, जब आ जाएगा तो हम लोग उस पर फिर से और डिटेल में डिस्कस करेंगे। आर्टिकल है कि जो यूएस के सेक्रेटरी हैं, यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है एंटोनी जे ब्लिंकन और defence secretary Lloyd J Austin, वो विजिट करेंगे इंडिया को next week for the US India two plus two ministerial, मतलब बोथ साइड से जो है मिनिस्ट्रियल डायलॉग होंगे। और इंडिया की तरफ से एक्सटर्नल मिनिस्टर एस जयशंकर और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह रहेंगे और उनकी तरफ से आपको पता है कि ये दोनों रहेंगे ब्लिंकन एंड लॉयड ऑस्टिन। तो ये दोनों जो बात करेंगे इंडिया के इसमें, वो जो है ट्रेवल करेंगे, कहाँ कहाँ जाएँगे, वो दोनों निकले हैं तेल अवीव, अमान, टोक्यो, सियोल के बीच रहेंगे फ्रॉम November 2 टू 10। दस देन दो ये लोग नई दिल्ली आएँगे to participate in the 2+2 ministerial dialogue. और इसमें क्या बातें होंगी, जैसे जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है ब्लिंकन, उन्होंने इंडिया में अभी जी ट्वेंटी के लिए विजिट किया था मार्च में, right, and with the Russia Ukraine war still continuing और इजराइल हमास वॉर जो और एस्केलेट कर रहा है और बढ़ रहा है, एंड चाइना की जो है जो बढ़ रही है इंडो पैसिफिक रीजन में और जो वो हावी हो रहा है, एंड इस सारी चीज़ों पे जो है डिटेल में डिस्कशन होगा India, Indian ministers and US ministers के बीच में, राइट। और जो है यूएस प्रेसिडेंट जो बिडेन अभी आए थे India for the G twenty leadership, इन सारी चीज़ों के बारे में बात होगी। दो प्लस जो हाई लेवल होगा, स्टॉक टॉकिंग होगी, encompassing a wide range of issues, जैसे मैंने बताया China issue, Israel Hamas, Ukraine Russia, right, तो और nuclear defence to nuclear and visas के बारे में भी बात होगी, बहुत सारे डिटेल होगी। और एक और जो है गेस्ट आ रहे हैं इंडिया, जैसे भूटान के किंग जो है वो आ रहे हैं, पूरा वीक लॉन्ग उनका ट्रिप है। फर्स्ट स्टॉप उनका आसाम में रहेगा, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर से भी मिलने वाले हैं। और जैसे आपको नाम याद रखना है, भूटान के जो है कौन है king, Jigme Khesar Namgyel Wangchuck, right. Wangchuck surname आपको पता होगा, थ्री इडियट्स में भी था, राइट। तो इस तरह से आप याद रख सकते हो कि कौन है भूटान के पीएम, भूटान के किंग, ओके। तो वो आ रहे हैं, उनका भी कहना है कि उन-, उन्हें काफ़ी हमारा बायलेटरल टाइज जो है यूनिक है, भूटानीज किंग का कहना है। और जो है चाइना गए थे वो इसके पहले, राइट। और उनके बीच में जो है twenty fifth round of boundary talks हुई है बीजिंग में, और उन्होंने एक एग्रीमेंट भी साइन किया है, responsibilities and function of the joint technical team on the delimitation and demarcation of the Bhutan China boundary. उसके बाद ये इंडिया आ रहे हैं। और हमारे आसाम के चीफ मिनिस्टर कौन है आपको पता है, हिमंत बिस्वा शर्मा। उन्होंने कहा कि भाई आसाम जो है इतनी लंबी बाउंड्री सेट, शेयर करता है भूटान के साथ, 265 अराउंड जो है किलोमीटर लंबी बाउंड्री वो शेयर करता है, और इसी के लिए वो अभी इनके आने से पहले जो उन्होंने अपनी सीट है ना भूटानीज नेशनल के लिए मेडिकल कॉलेज में जो है उन्होंने कुछ सीट रिजर्व की है, एक रिजर्वेशन लाया है कि असम वेडनेसडे को उन्होंने बोला कि 5 सीट जो है भूटानीज नेशनल के लिए हम रिजर्व कर रहे हैं अपने मेडिकल कॉलेज में। तो इस तरह से जो है टाइज और डेवलप्ड हो रही हैं। और उसके बाद वो आफ्टर आसाम वो आएँगे, हमारे पीएम नई दिल्ली आएँगे, फिर वो हमारे पीएम से भी मिलेंगे। तो और भी जैसे मीटअप के बाद जो सारे अगर कुछ साइन होते हैं एग्रीमेंट्स सारे, तो वो हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। नाउ यूएन के रिसेंट रिपोर्ट का कहना है कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं उन्हें 10 गुना ज़्यादा फंड चाहिए फॉर क्लाइमेट एडेप्शन, राइट। और ये जो है आपको ल-, लग रहा होगा कि बहुत ही सीरियस मैटर है, क्योंकि कोई भी इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा है, क्योंकि ये यूएन की रिपोर्ट में आया है कि जितनी भी प्रोमिसेस की थी डेवलप कंट्री ने कि हम हंड्रेड, हंड्रेड बिलियन डॉलर देंगे पर ईयर, ये सारी चीज़ें जो है कोई फॉलो नहीं कर रहा है। तो फाइनेंशियल, इंटरनेशनल फाइनेंशियल हेल्प चाहिए। At the Glasgow climate conference जो हुआ था 2021 में, जहां डेवलप्ड कंट्री ने कमिट किया था themselves to double the money for adaptation, but there is also an agreement that a new financial goal over and above US dollar hundred billion every year would be set by 2025, but जो है ये फॉलो नहीं हो रहा है। और इसमें जो है एडेप्शन गैप रिपोर्ट जो है annual publication from the United Nation, वो उसने जो है क्या कह रहे हैं कि adaptation is crucial to solving lives and ecosystem, specially in developing and most vulnerable countries with low resilience and country have been taking a range of adaptation matters. और जो डेवलपिंग कंट्री है उनके पास जो है उनका जो उल्टी, उल्टा जो है फंडिंग वो कम हुई है, राइट, पिछले साल से, और 10 टू 15% जो है उन लोगों ने क्लाइमेट चेंज पे, क्लाइमेट एडेप्शन पे कम खर्चा किया है। तो ये काफ़ी सीरियस इशू है जिसको यूएन ने उठाया है, और ये गैप जो आ रहा है इसको भरना जरूरी है अगर हमें और आपको अपना क्लाइमेट, एनवायरनमेंट, इकोसिस्टम को सही रखना है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि ये रिपोर्ट कौन रिलीज करता है, तो यूएनईपी करता है। यूएनईपी का आपको फुल फॉर्म मुझे कमेंट में बताना है। ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। कोजी को, कोझिकोडे जो केरला का एक डिस्ट्रिक्ट है वो यूनेस्को की जो है city of creative city network में आया है।
City of
मिटाओ उसको भाई, ठीक है, आओ जब पता है फिर से बोलना है।
अच्छा क्यों बोल रहे हो?
इतना रोबोट तो नहीं आता है हर चीज में।
करो तो।
UNESCO names Kozhikode city of literature. अब इस टैग का क्या मतलब है? तो ये जो सिटी ऑफ लिटरेचर टैग है वो मिला है यूनेस्को के क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क के अंडर ऑन वेडनेसडे। इसका क्या बेनिफिट होगा, इस टैग का क्या मतलब है? तो ऐसी कई सारी जो सिटीज हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड उसमें से जो है सेलेक्ट किया गया है कोझिकोडे को भी वन ऑफ द, जैसे हंड्रेड से ज़्यादा जो हैं उनको शामिल किया गया है। ऑलमोस्ट जो है 350 साइट्स हैं ऐसी ओवर द हंड्रेड कंट्रीज जिनको ये टैग मिला है। और इसके साथ साथ ग्वालियर भी जो है मध्य प्रदेश का, वो भी इन 55 न्यू सिटीज में ऐड हुआ है। इंडिया के दो जो है वो प्लेसेस ऐड हुई हैं, आपको याद रखना है, Kozhikode city of literature and Gwalior also. तो आप, आप मुझे सर्च करके बताओगे ग्वालियर को कौन सा टैग दिया गया है, ग्वालियर को किस लिए ऐड किया गया है। ओके चलो, एंड ये क्रिएटिव फील्ड्स में जैसे जो है have been handpicked to represent seven creative fields. कौन कौन सी? Craft and folk arts, design, film, gastronomy, literature, media, arts and music. Okay, तो इसको कोझिकोडे को किसमें इंक्लूड किया गया है? In the category of literature, और ग्वालियर को in the category of music. Okay चलो, ऑब्जेक्टिव क्या होता है ये क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क का कि भाई सब लोग साल में एक बार मिलते हैं, यूएन का एजेंडा होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, उसको एक दूसरे को जो है रिकॉग्नाइज करना है, essential component of urban development, ये सारी चीजें जो हैं होती हैं। ये कब क्रिएट किया गया था? 2004 में, UCCN। Okay, to promote cooperation among cities that have identified creativity. Okay, and Indian city में कौन कौन है? कोझिकोडे के अलावा ग्वालियर भी ऐड हुआ है इस साल, आपको पता है। इसके पहले वाराणसी था फॉर म्यूजिक, श्रीनगर था क्राफ्ट्स एंड फोक आर्ट्स के लिए, और चेन्नई भी था म्यूजिक के लिए। अभी तक इतने ही पार्ट है, राइट। तो कोझिकोडे जो है बहुत ही मैटर करता है क्योंकि first Malayalam novel Kundalatha was born in Kozhikode in 1887। Okay, और किसके द्वारा लिखा गया था? अप्पू नेडू गांगी। ओके, तो ये सारी चीजें, एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है जहाँ पे जो सिटी के मेयर होते हैं या फिर जो अदर स्टेक होल्डर हुए, हर जगह अलग अलग नाम होगा हर एक कंट्री का, राइट। लास्ट कॉन्फ्रेंस का हुआ था सेंटोस ब्राजील में, और इस ईयर का कॉन्फ्रेंस कहाँ होगा? इस्तानबुल में होगा। और नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस होगा जुलाई 2024 में in Braga, Portugal. Okay, and members क्या करते हैं यहाँ पे? तो हर चार साल पे मेंबर्स को रिक्वायर्ड होता है एक मेंबरशिप मॉनिटरिंग रिपोर्ट सबमिट करनी होती है विथ you, you, UCCN के पास कि भाई क्या हम डेवलप कर रहे हैं, क्या डेजिग्नेशन है, इम्पैक्ट क्या हो रहा है इसका हमारी सिटी पे, ये सारी चीजें जो है कंसीडर की जाती हैं, राइट। चलो अब आगे बढ़ते हैं कि एआई का जो डेंजर है, राइट, कि रिस्क जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, इसके ऊपर जो है फर्स्ट एवर सबमिट हुई है, वो कहाँ पे हुई है? ब्लेटली यूके में, जो कि लंदन के पास है। ओके, अब ये प्लेस क्यों सेलेक्ट किया गया ये भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पे जो है कोड ब्रेकिंग हब बना था ये ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू। तो ये काफी इंपॉर्टेंस रखता है टेक्नोलॉजी के हिसाब से एआई सेफ्टी समिट। और हमारी तरफ से इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है, union minister of state for IT Rajeev Chandrasekhar ji ने पार्टिसिपेट किया था, इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, राइट। और उन्होंने भी बोला है कि we are very clear that AI represents big opportunity for us, लेकिन जो इसका थ्रेट है वो भी हमें ध्यान रखते हुए करना है। ओके, तो नवंबर फर्स्ट एंड सेकंड को ये सबमिट हुई, ड्रॉन इन ग्लोबल लीडर्स आए, कंप्यूटर साइंटिस्ट आए थे, टेक एग्जीक्यूटिव्स आए थे, सारे लोग आए थे, right. 28 countries including US, China, Japan, UK, France, India, सारे जो बड़े-बड़े लोग थे, प्लस यूरोपियन यूनियन जैसी बड़ी-बड़ी कंट्रीज और यूनियन ने साइन किया है on declaration saving global action in need to tackle the potential risk of AI, right. तो ये डिक्लेरेशन आपको याद रखनी है कि ब्लेटली पार्क डिक्लेरेशन कहाँ हुआ है, यूके में हुआ है, यूके में नियर द लंदन। और ये जो है टॉप सीक्रेट बेस था, इस प्लेस को क्यों चुना गया, जैसे मैंने आपको बताया, it is a top secret base of the code breakers who crack the Enigma code that hastened the end of World War two. Okay, तो ये इंडिया की पोजीशन आपको ध्यान रखनी है। बिडेन ने भी जो है, जो बिडेन यूएस के प्रेसिडेंट, उन्होंने भी अभी एआई के थ्रेट के ऊपर जो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर रिलीज किया है to safeguard against threat posed by AI. तो ऐसा नहीं है सारी कंट्रीज जो है इस पे स्टेप ले रही हैं। ओके, तो और ये यूएस का जो है ये भी जो है जो ऑर्डर है वो भी बता रहा है कि एआई का थ्रेट कितना ज़्यादा हो सकता है। तो सब लोग वेरिएड अप्रोचेज है, जैसे जैसे जो है US approach is seen to be somewhere in between with Monday's executive order, और इंडिया भी जो है now progressively pushing the envelope on AI regulation on August 29, less than two before weeks before G twenty के लीडर्स समिट से पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि एक ग्लोबल फ्रेमवर्क बनाना होगा on the expansion of the ethical AI tool के लिए। मतलब एआई तो बुरा नहीं है अगर वो एथिकल रहे तो, लेकिन अनएथिकल जो चीज़ें हैं वो बुरी हैं और वो जो है रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं, काफ़ी गलत गलत चीज़ों के लिए यूज़ हो सकती हैं। तो रिस्पॉन्सिबल यूज़ ऑफ एआई होना चाहिए। ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आपको कोई डाउट हो तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हो और कोई डाउट हो पूछ सकते हो। हमारा टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन कर लो, और कोई भी डाउट हो आपको तो हमारे प्रो काउंसलर से कंसल्ट कर सकते हो इसी दिए हुए नंबर पे। ओके, तो ऐसे ही चलो कल फिर आऊँगा मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल लेके। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लेना। Bye, take care.